हेलो अल, वेलकॉम टु टुटी गैड, आज हम प्रपर, इन्प्रपर और मिक्स फ्रेक्शन पढ़ेंगे प्रपर फ्रेक्शन देखते हैं, फर्स्ट हमारा प्रपर फ्रेक्शन हम ए बाई बी लिए ए को नियुमेरेटर कहते हैं, बी को यह हमारा फ्रेक्शनल नंबर हो गया तो इसलिए ए हमारा नियुमेरेटर, बी हमारा डी नोमिनेटर ओके, तो प्रपर फ्रेक्शन यह कहता है, अगर ए फ्रेक्शन whose numerator is less than its denominator, मतलग, A is less than B, तो यह हमारा प्रपर हो जाएगा ठीके, if A and A by B is a fraction, then A less than B is equal to a proper fraction example, 2 by 3, 5 by 8, यह दखो, 2 हमारा 2 less than 3 है, 5 less than 8 है, next 7 by 11, 7 भी हमारा less than 11 है तो यह सब हमारा प्रपर फ्रेक्शन हो गया, प्रपर फ्रेक्शन, तो हमारा वो डेफिनेशन क्या कहता है प्रपर फ्रेक्शन का? A fraction, a fraction, whose numerator is less than its denominator is called a proper fraction example हमारा यह है जो भी छोटा numerator हमारा छोटा डिजिट में आएगा और denominator उसका उससे बढ़ा रहेगा उसको प्रपर फ्रेक्शन केता है, ओके, next अभी हमारा इंप्रपर फ्रेक्शन देखेंगे इंप्रपर फ्रेक्शन क्या केता है वैसे इंप्रपर फ्रेक्शन, ए निमर, ए फ्रेक्शन, whose numerator is greater than or equal to its denominator ए फ्रेक्शन एक समान भी हो सकता है मैं एक्जाम्पल लेके आपको समझाऊंगी ए फ्रेक्शन, whose numerator is greater than or equal to its denominator is called an improper fraction वो क्या है, एक्जाम्पल 5 by 4 5 हमारा greater than 4 यह हमारा numerator है, यह हमारा denominator है तो numerator अभी greater than denominator हो गया और 5 by 5 भी आप लेक्शन ले सकते हो ठीके? और 9 by 9 भी ले सकते हो और अभी देखो 11 by 5 25 by 9 80 कुछ भी बस आपका उपर numerator denominator से ज्यादा होना चाहिए नहीं तो आपको equal भी ले सकते हो यह हमारा improper fraction केता है next of a whole number and a proper fraction a combination of a whole number and a proper fraction not improper fraction मतलब दोनों को मिला के एक whole number होना चाहिए एक proper fraction भी होना चाहिए वो दोनों को मिला के is called a mixed fraction example whole number कौन सा है और proper fraction क्या है मतलब कैसे दोनों को मिला के वो mixed fraction के ते है 2 1 by 3 3 2 by 5 4 5 by 7 it is देखो यह हमारा एक whole number हो गया इसमें fraction कुछ भी नहीं है whole number यह है और यह हमारा proper fraction क्यों proper fraction है क्योंकि इधर हमारा यह numerator छोटा है denominator से तो यह हम proper fraction ले लिए दोनों एक whole number और एक proper fraction को मिला के mixed fraction होता है अभी समझने आ गया अभी यह भी हमारा same एक whole number और एक proper fraction यह whole number एक proper fraction इसे improper पर आप नहीं ले सकते टीके next अभी क्या करेंगे अभी to convert a mixed fraction into a improper fraction mixed fraction को improper fraction कैसे convert करेंगे वो अभी हम देखेंगे mixed fraction क्या है अभी मैं बोली थी आपको mixed fraction हमारा एक whole number mixed fraction is equal to whole number plus proper fraction एक proper fraction एक whole number एक proper fraction ठीके आप आप एक्जाम्पल लेते हैं इसको कैसे लिखेंगे यह form में लिखेंगे यह whole number इधर कौन से क्या है whole number क्या है 2 हमारा whole number है plus 3 by 5 fraction को हम अलग करते हैं वो whole number आगया इधर हम fraction को अलग करते हैं तो यह total हमारा mixed fraction हो गया ओके next हम कैसे करेंगे इसको इसका answer कैसे निकालेंगे LCM यह 5 हमारा रहे जाएगा मतलब denominator आज इटिस से रहे जाएगा अभी इसको लेंगे वो कितना आता है मतलब कैसे इसको form करेंगे 2 into 5 यह जो इधर आएगा 5 into 2 करेंगे क्योंकि इधर LCM इधर 1 रहेगा यह एक होल नमबर है उसका नीचे हमेशा 1 रहेगा तो 5 इधर आजाएगा तो यह जो 5 इधर 5 आएगा यह 5 के साथ यह होल नमबर आपको इधर multiply करना है प्लस यह जो इधर आएगा 5 divided by 5 कितना हुआ 1 इधर 1 into 3 हमारा 3 ही रहे जाएगा अंसर हमारा 13 by यह हमारा 10 हो गया 13 by 5 हमारा अंसर ओके नेक्स्ट और एक एग्जाम्पल लिखाती हूँ 3, 4 by 7 यह हमारा 3 आगया इधर 4 by 7 इधर आगया प्लस में convert कर ले और अभी हमारा LCM 7 आजाएगा यह 7 into 3 हो जाएगा यह 2 into 5 हो गया इधर 2 था इधर 5 था तो 2 into 5 हो गया इधर 3 into 7 और 7 into 3 प्लस यह हमारा 4 रहे जाएगा कितना हो जाएगा 25 यह हमारा 21 plus 4 25 by 7 आंसर हो गया पहले आपको multiply the whole number with the denominator ठीके इजो whole number के साथ आपको यह denominator को multiply करना है और उसके बाद add करना है denominator of the fraction and to this product are the numerator of the fraction मतलब add the numerator of the fraction यह हमारा numerator है ठीके fraction का numerator यह हो गया तो हम add कर लिए उसके बाद जो अंसर आएगा उससे जो अंसर इधर हम numerator पे लिखेंगे और इसका कुछ भी change नहीं होगा denominator आपका आज़टिस रह जाएगा ओके हो गया देखो इधर भी denominator सेम है इधर भी है और इधर भी सेम है 7, 7, 7 अगर 5, 5 इधर 5 बस आपको इतना ही याद रखना है वो denominator को change नहीं करना है next पहले हम क्या देखे थे mixed fraction to improper fraction अभी improper fraction to a mixed fraction वो कैसे करेंगे 29 एक्जाम्पल लेते हैं 29 29 divided by 8 यह हमारा improper fraction हो क्या improper fraction क्यों क्योंकि यह हमारा numerator numerator greater than denominator तो अभी इसको mixed fraction कैसे convert करेंगे dividing 29 by 8 मतलब आपको divide करना है 29 by 8 से इसे divide करना है side में आपको लेके करना है तो कैसे करेंगे 8 table पे जाएंगे 8 टेबल में यह आ गया तो यह हमारा question है ओके तो इधर हमारा question हो जाएगा whole number next आपका यह जो remainder रहे जाएगा remainder यह हमारा question यह हमारा diviser यह dividend जोसे क्या आपको पता है तो यह हमारा question हमारा whole number हो गया remainder हमारा numerator हो जाएगा आज इधर यह रहे जाएगा denominator हमारा same रहे जाएगा तो अभी क्या हो गया यह plus form में हम लाए थे तो यह हमारा अभी इसे हो गया answer यह समझ में आ गया यह कैसे किये इसको आपको side में करना है बस आपको यह जो बड़ा number हैगा न यह छोटे number से divide करना है तो divide करने के बाद आपको एक answer आएगा वो answer आपका whole number हो जाएगा पकी remainder आप numerator बना दोगे और आज इत इस हमारा 8 इधर रह जाएगा denominator हमारा change नहीं होगा ओके हो गये हमारा तो convert an improper fraction into a mixed fraction यह से आपको कुछ भी number दिये रहेंगे तो आपको divide first जाके divide करना है पी जाके आपको answer निकालना next हम इसको number line में कैसे convert करेंगे बोच जाके check करते हैं परस्टा में number line लेंगे इसको number line पे ड्रॉ करेंगे आपको जो given number रहेगा इधर में 2 2 by 5 लेगे यह हमारा given number है इसको number line पे दिखाना है तो number line पे हमको first कितना unit चाहिए first हमारा 0 लेंगे फिर हमारा इधर whole number 2 है तो हमारा कितना unit होगा यह हमारा 1 यह हमारा 2 तो 2 हमारा पहले चाहिए 2 के बाद 2 by 5 लेंगे तो 2 by 5 मतलब हमको और एक unit चाहिए इधर ओके तो हमको यह mind पे बस set करना है हमको first कितना unit चाहिए एक number line पे वो हमको first draw करना है और सब को आपको एक एक unit मतलब यह सब equal होना चाहिए उसके बाद यह हमारा 2 है इधर देखो whole number आ गया उसके बाद हम क्या करेंगे इसके बाद यह जो 2 by 5 है ना 2 by 5 मतलब हम को इधर यह 2 के और 2 और 3 के अंदर ही चाहिए तो हमको कितने पाद चाहिए 1 2 3 4 5 ठीके यह सब एक एक unit होगा मतलब equal unit होगा ठीके 1 2 3 4 5 तो इसमें से हमारा 2 by 5 कौन सा है यह हमारा 2 by 5 हो गया यह हमारा 3 by 5 यह हमारा 4 by 5 यह हमारा 5 by 5 अभी हमको mixed fraction निकालना है number line पर तो mixed fraction मतलब हम है एक whole number और एक fraction हमको लेना है तो यह whole number हमारा हो गया यह हमारा 1 by 5 यह जो है 1 by 5 यह 2x5, यह 3x5, 4x5, 5x5 यह 5x5 को हम 3 ले लिए यह आपको mind बे लेना है किसको क्या divide करना है वो आपको choose करना है तो अभी हमारा यह जो portion हो गया यह हमारा 2x5 हो गया यह point हमारा हो गया तो अभी यह point को हम अगर कुछ भी नाम दे देंगे तो point A is equal to 2, 2x5 हो गया हमारा यह हमारा 2 है और यह हमारा 2x5 हो गया इससे आपको number line ड्रॉ करना है अगर आपको 3x5 पुछा जाएगा तो वैसे आपको divide करना है 3x5 भी सो करना है अगर हमारा वीडियो आपको अच्छा लगा है तो आप like, share, subscribe कर देना थैंक यू